जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। एक बार क्या हुआ कि मैं बहुत जल्दी में कहीं जा रहा था, जल्दी थी ऑब्वियसली बात है, नाश्ता मिस कर दिया था, तो मैं अपने दोस्त का इंतज़ार कर रहा था। तो मैंने वहीं पे सामने की दुकान से एक समोसा लिया और गाड़ी पे खड़े होकर वो मैं ऐसे ही खाने लगा। तभी सामने से एक महिला आई जिनको मैं बिल्कुल भी नहीं जानता, तो वो बड़े प्यार से मुस्कुराते हुए मेरे करीब आई। मुझे लगा शायद कोई मदद मांग रही होंगी या एड्रेस पूछ रही होंगी, जो कि अमूमन होता है। लेकिन उन्होंने मेरे पास में आके मुझे सीधे तौर पर कहा कि बेटा अगर इतनी ही भूख लग रही है थोड़ा अंदर को खड़े होकर खा लो, यहाँ खड़े होकर खा रहे हो। अब ये बात तो बस एक बात हो गई कि मतलब इस बात में कोई अलग से ऐसी कोई बात नहीं है। बस मुद्दा इतना है कि जिस चीज़ के लिए जो जगह बनाई गई है, निर्धारित करी गई है, उसको एक कारण से बनाया गया है, वरना ऐसा बिल्कुल भी ना होता है ना भाई। अगर किसी जगह को किसी चीज़ के लिए निश्चित किया गया कि यार ये काम यहाँ होना, जैसे खाना खाने का काम अंदर है, नाश्ता करने के लिए टेबल कुर्सियाँ लगाई जाती हैं, दुकान के सामने आप खड़े होकर खा सकते हैं। आप उसको अगर अलग जगह पर खड़े होकर करेंगे तो कोई भी उसको लेकर आपत्ति जताएगा। अब ऐसे में ही gurugram में पिछले 3 से 4 हफ्तों से एक खबर बार बार निकल कर सामने आ रही है कि सड़क पर Namaz अदा हो रही है और वहाँ पर जो लोकल रेसिडेंट्स हैं वो इसको लेकर लगातार विरोध भी कर रहे हैं कि इस प्रकार की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। जब Namaz अदा करने के लिए मस्जिद है तो ये वहीं होनी चाहिए, इस प्रकार की बातें हो रही हैं। लेकिन कुछ पत्रकार इसको मतलब अब योगा के थ्रू इसको ज़हर घोलने वाली चीज़ बता रहे हैं, मतलब एक अजीब सी बात होती है। लेकिन जब ये पत्रकार पता चलता है कि NDTV के हैं तो दिल को शांति मिल जाती है, जो बेचैनी उठ रही होती है उसको शांति मिल जाती है कि चलो ठीक है NDTV से हैं, फिर तो कोई बात ही नहीं हो सकती। किसान प्रदर्शनकारियों ने पिछले एक साल से delhi को बंधक बनाया हुआ है। सड़क पर जगह जगह पीर बाबाओं की मज़ारें उगाती हैं। Namaz पढ़ने वाले मुस्लिम भीड़ देश विदेश में सड़क पर आकर ट्रैफिक जाम करवाती हैं। लेकिन NDTV पत्रकार मोहम्मद गजाली और विजेता सिंह को समस्या इस बात से है कि हिंदू शांतिपूर्ण ढंग से अपनी बात क्यों रख रहे हैं। दरअसल मामला कुछ यूं है कि gurugram के सेक्टर 47 में कुछ हिंदू प्रबुद्ध जनों ने विरोध प्रदर्शन किया, जिनमें महिलाएं भी शामिल थीं। जिस तरह से वहां खुले में Namaz के कारण आमजनों को दिक्कत आ रही है, ये शांतिपूर्ण प्रदर्शन उसी के खिलाफ था। उन्होंने आशंका जताई कि बाहरी लोग यहां आकर ऐसा कर रहे हैं कि अशांति फैलाई जाए, इसलिए पुलिस को उनके आईडी कार्ड चेक करने के लिए भी कहा जा रहा है। इस दौरान खुले में Namaz बंद करो और Namaz मस्जिद में अदा करो जैसे पोस्टर्स भी उन्होंने दिखाए। बस इतनी सी बात पर पत्रकार विजेता सिंह भड़क गई। उन्होंने असली समस्या की बात करने के बजाय हिंदुओं पर हमले शुरू कर दिए। उन्होंने लिखा कि व्हाट्सएप वाले अंकल और आंटी आपको यहीं मिलेंगे साक्षात। यानी उन्होंने समस्या की बात करने के बजाय समस्या के समाधान की मांग कर रहे पीड़ित तो हिंदुओं को ही भला बुरा कह दिया। बस फिर क्या था, NDTV के पत्रकार मोहम्मद गजाली ने इस मौके का इस्तेमाल योग का मजाक उड़ाने के लिए भी कर दिया। उन्होंने लिखा कि ये वाला समूह सुबह अनुलोम विलोम के साथ साथ जहर भी खूब उगलता है। मतलब NDTV के पत्रकार मोहम्मद गजाली के लिए हजारों लोगों का सड़क पर Namaz पढ़कर घंटों ट्रैफिक जाम करना ठीक है, लेकिन उसके खिलाफ कुछ हिंदू और शांतिपूर्ण तरीके से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं तो वो समस्या का विषय है।
बता दें कि हरियाणा के gurugram में सार्वजनिक जगहों पर Namaz अदा करने के खिलाफ पिछले महीने सितंबर 2021 से विरोध प्रदर्शन जारी है। शुक्रवार मतलब 15 अक्टूबर 2021 को gurugram सेक्टर 47 में स्थानीय हिंदू लोगों ने लगातार चौथे सप्ताह भजन कीर्तन का प्रदर्शन किया। मौके पर पहुंची पुलिस बल और अधिकारियों ने विरोध करने वालों को समझाने की कोशिश करी। उसको लेकर स्थानीय लोग आक्रोशित हो गए और उन्होंने आरोप लगाया कि हमसे वादा किया गया था कि 10 दिन में इस समस्या का समाधान कर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। लेकिन देखिए, बात स्पष्ट सी है, सुंदर सी है, सरल सी है, जो कि सभी के सामने साक्षात भी है कि भाई देखिए, सभी को अपना अपना एजेंडा दिख रहा होता है और जिसको जहां मौका मिलता है वहां पर चौका छक्का मार देता है। अब आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।